Hello students, good morning. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और आज हम पढ़ रहे हैं हमारी फिफ्थ क्लास के मैथ्स का फर्स्ट चैप्टर Fish Tale. तो कुछ पोर्शन इसका हमने कर लिया और अब हम करेंगे इससे आगे का portion.
Which boat gets how much, कौन सी बोट कितना प्राप्त करती है ये पढ़ेंगे यहाँ पे। In one trip of log boat bring about twenty K G of fish, कि लॉग जो बोट है वो एक बार में बीस किलोग्राम फिशेज लाती है। But other type of boats bring a bigger catch as given in that. नीचे टेबल में दे रखा है कि वो बहुत सारी मछलियाँ, बहुत सारे किलोग्राम में मछलियाँ पकड़ के लेके आती हैं। The table also show the speed of each type of boat which is how far each boat goes in one hour. कि ये भी स्पीड भी बता रखी है कि एक घंटे में कौन सी बोट कितने किलोमीटर जाती है। तो नीचे टेबल है, इसमें देखना है हमें। About how much fish in all which each type of boat bring in the seven trip. Seven trip में हर तरह की मछली कितना यहाँ पे लेके आएंगी ये हमें यहाँ पे बताना है। तो पहले अपनी टेबल देखते हैं। Type of boat, log boat, ये अलग-अलग तरह की बोट्स हैं। यहाँ पे एक ट्रिप में कितनी मछलियाँ, कितने किलोग्राम मछलियाँ पकड़ते हैं ये बता रखा है। और यहाँ पे है स्पीड ऑफ बोट, यानी कि एक घंटे में कौन सी बोट कितने किलोमीटर चलती है। तो लॉग बोट है ये ट्वेंटी किलोमीटर, ट्वेंटी किलोग्राम फिशेज लाती है और फोर किलोमीटर चलती है। और लॉन्ग टेल बोट है ये सिक्स हंड्रेड के जी फिशेज पकड़ के लाती है और ट्वेल्व किलोग्राम पर आवर के हिसाब से, किलोमीटर पर आवर के हिसाब से वो चलती है। मोटर बोट आठ सौ किलोग्राम फिशेज पकड़ लेती है और इसकी स्पीड है बीस किलोमीटर पर आवर, यानी कि एक घंटे में बीस किलोमीटर ये चलती है। और आगे है मशीन बोट। मशीन बोट एक बार में ही कितनी फिश पकड़ के लाती है, सिक्स थाउजेंड किलोग्राम, छः हज़ार किलोग्राम मछलियाँ पकड़ लेती है और इसकी स्पीड है बाईस किलोमीटर पर आवर्स। तो यहाँ पे बताना है कि हर प्रकार की मछली फिश कितनी, हर प्रकार की बोट कितनी मछलियाँ सात ट्रिप में लेके आएंगी। तो हर प्रकार की को हम सात से कर देंगे। ये सात में लाएगी कितना, वन फोर्टी, इसको सात से करेंगे तो फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, मल्टीप्लाई कर देना है सबको सात से अलग-अलग प्रकार की, ठीक है। और आगे हमें बताना है about high how far can a motor boat go in six hour. कि मोटर बोट, तो देखो मोटर बोट यहाँ पे है और ये एक घंटे में कितनी किलोमीटर जाती है, ट्वेंटी। तो सिक्स आवर में कितना जाएगी? तो यहाँ पे देखो motor boat goes in one hour, एक घंटे में कितने किलोमीटर जाती है? Twenty kilometre. And motor boat goes in six hour, six घंटे में कितना जाएगी, सिक्स आवर में कितना दूर जाएगी, यही हमसे पूछा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ट्वेंटी मल्टीप्लाइड बाई सिक्स और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा one hundred twenty kilometre. One hundred twenty kilometre motor boat जाएगी। तो यहाँ पे हम करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी। आगे पूछ रहा है if a long tail boat has to travel sixty kilometre how long it will take. देखो यहाँ लॉन्ग टेल जो बोट है वो ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चल रही है, तो वो एक घंटे में तो ट्वेल्व जाती है, जबकि जाना उसको कितना है सिक्सटी। तो सिक्सटी किलोमीटर में कितना समय वो लेगी ये हमें देखना है। तो चलो देखते हैं। वो ट्वेल्व किलोमीटर कितने समय में जाती है वो वन आवर में। तो फिर लॉन्ग टेल बोट वन आवर में कितनों किलोमीटर, कितने किलोमीटर जाएगी, तो कम जाएगी ना, तो वन, अ, डिवाइडेड बाई ट्वेल्व लिख लो या वन यहाँ पे डिवाइड का साइन करके तब लिख लो, वन डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। और जाना कितना है उसको सिक्सटी किलोमीटर, तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन डिवाइडेड बाई ट्वेल्व और मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटी। तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, यानी कि फाइव आवर्स, फाइव आवर में वो चली जाएगी। इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, सीधा भी कर सकते हैं कि भाई सिक्सटी और डिवाइडेड बाई ट्वेल्व यानी कि फाइव आवर्स। आप चाहे ऊपर वाला मेथड कर लेना, चाहिए नीचे वाला कर लेना। आ गया समझ में?
यहाँ पे है सम बिग बिग नंबर, कुछ बड़े बड़े नंबर, बहुत बड़ी बड़ी संख्याएं। In the class fourth math magic you heard the number of lakhs which is equal to a hundred thousand. तो one lakh is equal to one hundred thousand. You had read that there are about one lakh brick kiln in our country where bricks are made. तुमने उसमें पढ़ा था ना फोर्थ क्लास में कि भाई हमारे यहाँ पे कम से कम लगभग एक लाख ईंट के भट्ठे हैं जहाँ पे ईंटें बनाई जाती हैं। What other things have you heard in lakhs. Lakhs में और क्या तुमने सुना है? किसी गांव की, किसी शहर की पॉपुलेशन लाख में हो सकती है, है ना। गांव की तो हो सकता है लाख ना हो, लेकिन किसी शहर की है भाई लाख में हो सकती है। और क्या हो सकता है लाख में? लाख में हम रुपए पैसे भी गिनते हैं। तो इस तरह से और भी जो आपको ध्यान हो किन चीज़ों को हम लाख में गिनते हैं वो आपको बतानी है। राइट द नंबर वन थाउजेंड, क्या है कि वन थाउजेंड लिखो and now write one hundred thousand. So how many zeros are there in the number one lakh. देखो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं वन थाउजेंड, थाउजेंड हो गया ना, वन टेन हंड्रेड थाउजेंड, तो थाउजेंड हो गया। इसमें कितनी जीरो हैं? थ्री। और थाउजेंड के बाद अब हम लिखते हैं वन लाख,
और ये देखो ones, tens, hundred, thousand, ten thousand और ये 1 लाख, या इसको 100,000 भी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो 1 लाख में कितनी जीरो हैं, 1 2 3 4 5। 1 लाख में कितनी जीरो हो गई, 5 जीरो। और अगर डिजिट्स तुमसे पूछा जाए तो यहाँ पे बताओगे 6 डिजिट है, ठीक है। और 1000 में कितनी जीरो है, 1000 में 3 जीरो हैं और डिजिट कितने हैं टोटल 4, 1 भी इसमें काउंट हो जाएगा, ठीक है भाई। There are about 2 lakh boats in our country. तो हमारे कंट्री में कितनी बोट हैं, 2 lakh. Half of them are without a motor, और उनमें से आधी बोट यानी 2 लाख हैं तो उनमें से 1 लाख ऐसी बोट है जिनके ऊपर मोटर नहीं लगी होती, वो सिंपल अपनी भाई, बोट होती हैं। What is the number of boat with a motor, तो फिर मोटर की कितनी हो गई, 2 लाख हैं, उनमें से आधी यानी कि 1 लाख, 1 लाख तो बिना मोटर की हैं तो 1 लाख हो गई, बच गई वो किसकी बच गई, वो बच गई मोटर वाली 1 लाख, ठीक है। ऐसे लिख सकते हैं या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं 1 लाख, ठीक है। About 1/4 of the boat with a motor are big machine, तो 1/4 of the boats with a motor, तो मोटर की कितनी बोट हैं, 1 लाख, और इसका 1/4 यानी कि चौथा हिस्सा, तो 1 लाख का चौथा हिस्सा कितना हो जाएगा, वो मोटर यहाँ पे कैसी हैं जिनमें कि मशीन बड़ी बड़ी मशीनें हैं, छोटी नहीं बड़ी बड़ी मशीनें। How many thousands machine boat are there, कितनी मशीन बोट ऐसी हैं जिनमें कि बड़ी बड़ी मोटर हैं, ये तुम्हें यहाँ पे बताना है। तो इसका 1/4 आप यहाँ पे कर लोगे, कितनी आ जाएंगी, 25,000 बोट, ठीक है। We might wonder about the number of people whose lives are related to fish. In all there are about 100 lakh fish worker who catch fish, clean and sell them, make and repair nets and boats, etc. यानी कि लगभग 100 लाख यानी कि 1 करोड़ इतने लोग हैं जो कि मछली पालन के काम से जुड़े हुए हैं। कोई मछली पकड़ता है, कोई उनको धो के सुखाता है, कोई बेचता है, कोई नाव ठीक करता है, कोई नाव बनाता है, इस तरह के सब मछली से रिलेटेड कामों में जुड़े हुए हैं।
Where have you heard of a crore? एक करोड़ तुमने कहाँ सुना था? हमारे देश की पॉपुलेशन है करोड़ों में, हैं? तो किसी बड़े शहर की पॉपुलेशन 1 करोड़ हो सकती है, या फिर किसी के पास बहुत सारे पैसे हैं उनके पास भी करोड़ों की संपत्ति हो सकती है, है ना। Try writing the number 1 crore, don't get lost in all the zeros. कह रहा है कि 1 करोड़ संख्या जो होती है, जो नंबर्स हैं उनको लिखो, लेकिन कितनी जीरो लगी, कभी जीरो ही जीरो ना लगाते चले जाओ। तो चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ देखेंगे 1 करोड़ कैसे लिखा जाएगा। 1 ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh और यहाँ पे हो गया 1 करोड़। ठीक है, तो यहाँ पे देखो 1 करोड़ में कितनी जीरो हैं, 1 2 3 4 5 6 7, 7 जीरो हैं। अगर डिजिट पूछे कि कितने डिजिट होते हैं 1 करोड़ में, तो यहाँ पे 8 हो जाएंगे। तो यहाँ 1 crore is equal to 100 lakh. देखो 1 tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh और 10 के बाद 100 लाख, 100 लाख बोल दें या 1 करोड़, एक ही बात है। ठीक है,
इसके साथ ही अपनी इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और आगे की वीडियो हमें हम करेंगे अपना आगे का पोर्शन। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.